पाठ पंद्रह, वाक्यगत अशुद्धियाँ और अशुद्धि शोधन Structural errors and their corrections जब कोई अन्य भाषा भाषी व्यक्ति किसी नई भाषा को सीखता है तो अनेक प्रकार की अशुद्धियाँ करता है। अशुद्धियाँ होने का प्रमुख कारण है उस भाषा के नियमों की सही जानकारी न होना। उदाहरण के लिए अंग्रेज़ी तथा हिंदी भाषा में पदक्रम संबंधी नियम इस प्रकार हैं। हिंदी वाक्य में पहले कर्ता, फिर कर्म और अंत में क्रिया आएगी, जैसे कर्ता, कर्म, क्रिया। बच्चे किताब पढ़ रहे हैं। माँ खाना बना रही है। अंग्रेज़ी वाक्य में पहले कर्ता, फिर क्रिया और अंत में कर्म आएगा, जैसे कर्ता, क्रिया, कर्म। Children are reading books. Mother is cooking food. यदि अंग्रेज़ी भाषी हिंदी सीखते समय इस नियम से परिचित नहीं है तो वह हिंदी के वाक्यों को बच्चे पढ़ रहे हैं किताब या माँ बना रही है खाना के रूप में बोल सकता है। नियमों की सही जानकारी न होने पर हम अशुद्धियाँ कर सकते हैं। भाषा की अशुद्धियों को धीरे धीरे अभ्यास से ही दूर किया जा सकता है। नीचे कुछ अशुद्ध वाक्य तथा उनके शुद्ध रूप उदाहरण के रूप में दिए जा रहे हैं। अशुद्ध वाक्य, शुद्ध वाक्य। कलम यह किसकी है? यह किसकी कलम है? वह आए तो गा, वह तो आएगा। हिंदी के महान उपन्यासकार प्रेमचंद थे। प्रेमचंद हिंदी के महान उपन्यासकार थे। एक कहानी की किताब चाहिए, कहानी की एक किताब चाहिए। यहाँ शुद्ध गाय का घी मिलता है, यहाँ गाय का शुद्ध घी मिलता है। सुभाष चंद्र बोस का देश उपकार नहीं भूल सकता, देश सुभाष चंद्र बोस का उपकार नहीं भूल सकता। शाम चार बजे जाऊँगा स्टेशन में, मैं शाम चार बजे स्टेशन जाऊँगा। बच्चे को प्लेट में रखकर मिठाई दो, प्लेट में मिठाई रखकर बच्चे को दो। क्या आप नाश्ता कर लिए हैं? क्या आपने नाश्ता कर लिया है? पिताजी तुमको बुलाए हैं, पिताजी ने तुमको बुलाया है। दिनेश या माला जाएँगे, दिनेश या माला जाएगी। मेले में सैकड़ों बच्चे, वृद्ध, पुरुष और स्त्रियाँ पहुँचे। मेले में सैकड़ों बच्चे, वृद्ध, पुरुष और स्त्रियाँ पहुँचे। इतना खट्टा चटनी मैं नहीं खा सकती, इतनी खट्टी चटनी मैं नहीं खा सकती। हलवाई ने मुझे मिठाई खाई, हलवाई ने मुझे मिठाई खिलाई। ड्राइवर मीरा को कार चलाना सीख रहा है, ड्राइवर मीरा को कार चलाना सिखा रहा है। मैं नाश्ता कर लिया हूँ, मैंने नाश्ता कर लिया है। मेरे को किताब चाहिए, मुझे किताब चाहिए। हमने कल कानपुर जाना है, हमें कल कानपुर जाना है। मैंने आज अखबार पढ़ना भूल गया, मैं आज अखबार पढ़ना भूल गया।
मैं तुमसे पहले ही कहा था कि वह नहीं आएगी। मैंने तुम्हें पहले ही कहा था कि वह नहीं आएगी। शर्मा जी की एक बेटी है। शर्मा जी के एक बेटी है। घोड़े के पास चार पैर होते हैं। घोड़े के चार पैर होते हैं। बच्चे छत में खेल रहे हैं। बच्चे छत पर खेल रहे हैं। इन दिनों में तुम क्या कर रही हो? इन दिनों तुम क्या कर रही हो? मैं दिल्ली में कालका जी पर रहती हूँ। मैं दिल्ली में कालका जी में रहती हूँ।